जय जीवदानी। Beauty with astrology की फाउंडर मैं Kaamini Khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के बीच एक बार फिर saptahik राशि भविष्य लेकर हाजिर हूँ। ये saptahik राशि भविष्य है तीस september से लेके सात october तक का में होने वाली घटनाएं कुछ इस प्रकार हैं। वृषभ में है चंद्रमा तीस october को, षष्ठी का श्राद्ध है तीस october को। इसके बाद एक तारीख को सप्तमी का श्राद्ध है और प्लूटो मार्गी हो जाएंगे। दो तारीख को मासिक कालाष्टमी है, अष्टमी का श्राद्ध है। तीन तारीख को अविधवा नवमी है, नवमी का श्राद्ध है। चार तारीख को गुरु पुष्यामृत योग है, सुबह से सूर्योदय से रात के आठ बज के अड़तालीस मिनट तक रहेगा। तो श्राद्धों के बीच अगर किसी को शुभ काम करना है तो इस गुरु पुष्यामृत योग में वो अपने काम निपटा सकते हैं। पाँच तारीख को इंदिरा एकादशी, एकादशी का श्राद्ध है। छः तारीख को शनि प्रदोष है, द्वादशी का श्राद्ध है और इसी दिन बुध तुला में प्रवेश कर जाएंगे दोपहर बारह बज के बयालीस मिनट तक। शुक्र वक्री हो जाएंगे इसी दिन। सात तारीख को मासिक शिवरात्रि है और त्रयोदशी श्राद्ध है और साथ ही में चतुर्दशी श्राद्ध है और शस्त्र से मृत जो हो जाते हैं उनके लिए भी श्राद्ध है। तो चलिए जानते हैं कोई एक टिप ज्योतिष का जो आपको हमेशा सिखाती हूँ मैं। आपसे मैंने बताया था शुक्र के विषय में, अब शुक्र के विषय में और बताती हूँ। अगर कुछ स्त्रियों की अगर आप शुक्रवार के दिन मदद करते हैं तो आपकी कुंडली में स्थित शुक्र की स्थिति अच्छी हो जाती है। आइए चलिए जानते हैं मेष से लेके मीन राशि तक का राशि भविष्य। चंद्रमा वृषभ राशि में है अहोरात्र। मेष राशि, मेष राशि के लिए चंद्रमा के वृषभ में रहने के कारण आपको धन लाभ हो रहा है और ये धन लाभ कल दोपहर एक बज के सत्रह मिनट तक रहेगा। उसके बाद आपकी यात्रा का योग होगा जिससे आप ज़्यादा खुश नहीं रहेंगे और आपको छोटे भाई बहनों से मनमुटाव भी हो सकता है। अभी फ़िलहाल अपने परिवार से कोई प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करनी है तो कर सकते हैं। उच्च का चंद्रमा बैठा हुआ है और माता से फुल सपोर्ट मिलेगा इस मामले में आपको। अभी बुधादित्य योग षष्ठ में बना हुआ है जिससे लोन्स वगैरह मिलने में आसानी हो जाएगी, मामा पक्ष से सपोर्ट। साथ ही में बुध की दृष्टि आपके द्वादश स्थान में पड़ रही है, नीच की दृष्टि, तो जिसकी वजह से आपको हो सकता है विदेश से रिलेटेड यात्राओं में थोड़ी परेशानी हो या कोई प्रेम संबंधों में परेशानी हो।
अभी आगे चल के बुध तुला में आ जाएंगे, तो जब बुध तुला में आएंगे तब स्थितियां मच बेटर हो जाएंगी। सन्मुख बुध आएंगे, लेकिन आपके विरोधी ग्रह हैं, इसलिए आप उसके बेटरमेंट से भी ज़्यादा खुश नहीं रहेंगे। मंगल और केतु की स्थिति जस की तस है, उच्च के मंगल बने हो, जिसकी वजह से मेष राशि वाले बेटर फील कर रहे हैं, इनके लग्न के स्वामी हैं। और शनि ने आपका जो कारोबार, आपका भाग्य स्लो रखा हुआ है, सब काम हो रहा है लेकिन स्लो स्लो। अपनी माता की और अपनी पिता की दोनों की तबीयत का ध्यान रखें। वृषभ राशि, लग्न में बने हुए हैं चंद्रमा आपके ये एक दिन में कल आधे दिन तक, और इस वजह से आपकी पर्सनालिटी में निखार। आपको अगर कोई मीडिया से रिलेटेड काम बनाना है तो बना सकते हैं। आपके अस्तित्व, आपके जो अपीयरेंस की वजह से आपके कई काम बन सकते हैं। आप अपना फोटो सेशन वगैरह करवा सकते हैं। कुछ लोगों से बातें मनवानी हो तो आप आगे बढ़ के आक्रामक स्वरूप से बोल सकते हैं। यात्रा वगैरह में भी आपको फ़ायदा होगा आज के दिन। इसके साथ ही जब चंद्रमा आपके आ जाएंगे मिथुन में तो थोड़ा बहुत आपको परिवार से नाराज़गी हो सकती है। आगे आते हुए चार पाँच दिनों तक आप स्थिति को संभाल के रखें तो अच्छा रहेगा। बुधादित्य योग आपकी माइंड पर, जिस वजह से आप बेटर फील कर रहे हैं अपने बच्चों के लिए, अपने लिए रिजल्ट्स मिल रहे हैं उनको भी अच्छे और आपको भी। हालांकि उच्च का बुध जो होता है वो थोड़ा सा आपके बच्चों के विषय में एक्स्ट्रा चिंता करवाएगा और कुछ बेटर रिजल्ट दे के जाएगा आपको। और जो गुरु शुक्र बना हुआ है उसके साथ जब बुध आ जाएगा आपके षष्ठ में तो आपको थोड़ी सी हो सकती है बच्चों की चिंता। बट अभी फिलहाल जो गुरु शुक्र बनने के कारण आपके जो खुल रहे हैं द्वार लोन्स के, वो काम कर लीजिए। फिर शुक्र वक्री हो जाएंगे तो आपको अपनी हेल्थ की चिंता भी करनी पड़ेगी। शनि महाराज के अष्टम में बैठने के कारण आपकी हेल्थ के इलाज बड़े स्लो चल रहे हैं। आपको कोई भी अगर परेशानी किसी भी तरह की, पेट की, स्नायुओं की, मसल्स की है, तो आपको हर बात में डिले हो रहा है। इस बात से मुक्ति पाने के लिए आप हनुमान जी की आराधना कर सकते हैं। वैसे भी आपके सप्तम स्थान का और द्वादश का स्वामी मंगल आपके भाग्य में बैठा है, तो आपको प्रेमी या विवाहित जीवन से फायदा हो रहा है। और उनके कार्य में अगर आप हाथ बढ़ा सकें, अपने पार्टनर के कार्य में हाथ बढ़ा सकें, तो आपको फायदा होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी बुध अब जाके उच्च का बना, लेकिन उच्च के ग्रह कभी-कभी तबीयत खराब करते हैं, नासाज कर देते हैं और लोगों को ये भ्रांति रहती है कि उच्च का ग्रह आता है तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अपनी दशा में अच्छा फल देता है वो, लेकिन जहाँ तक हो सके जब उच्च का ग्रह प्लेसमेंट अच्छी नहीं होती, जैसे अब चतुर्थ में उच्च का ग्रह बैठा है, तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा न देकर आपको अपनी तबीयत की चिंता दे रहा है और साथ में आपको घरेलू काम करवा रहा है। आपके जो पेंडिंग काम थे छोटे मोटे कागज़ों के, या बैंकों के या जिस भी प्रकार के, तो वो काम आप ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। परिवार से कम सपोर्ट है आपको, बच्चों से फिर भी ज़्यादातर मैं कहूँ तो लड़की से, अगर कोई बेटी है आपकी तो उससे मिल रहा है आपको सपोर्ट। हेल्थ आपकी ख़राब है मकर का मंगल और बुध की वजह से, जिस वजह से आप काफ़ी परेशान हैं, पिन प्रिक्ट हैं आप, लेकिन आगे चल के स्थिति बदल जाएगी। वेट कीजिए मंगल के बदलने का। बुध बदल के अब तुला में जब आएंगे तब भी आप बेटर फील करेंगे। और शुक्र के वक्री होने से आपको हो सकती है बच्चों की चिंता। आप दुर्गा सप्तशती के पाठ करवा लीजिएगा या महालक्ष्मी का नाम लेते रहिए। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए आपके लग्न में बैठा राहु आपको पूरे एक से डेढ़ साल उसने भ्रमित कर रखा है और आप अपने काम के लिए काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। आपके बुधादित्य योग बना हुआ पराक्रम में बड़ा दिल कर रहा है आपका बड़ा काम करने के लिए, आप कीजिए। आपके साथ प्रभु है, हिम्मत मत हारिए। और आपकी माता का सपोर्ट है आपको फुल, अगर वो काम करती हैं तो उनसे धन का भी सपोर्ट रहेगा आपको। और आपके जो सप्तम भाव में केतु मंगल बैठा है, जिस वजह से आपको पार्टनर से भी सपोर्ट है और आपके विवाहित जीवन में भी सपोर्ट है, तो उसको कैश कीजिए। फिलहाल जो बैठे हैं चंद्रमा उच्च के होकर, वो आपको दे जाएंगे फायदा, लाभ अपनी माता से भी, अपनी पैतृक संपत्ति से भी। और कुछ चाहते हैं आप बाहर से पैसा आए तो वो भी आपको लाभ हो सकता है। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए उच्च का चंद्रमा आपको शेयर मार्केट से या बैंकिंग रिलेटेड या कोई ऐसा व्यवहार जिसमें पैसा अटका हो उसमें फ़ायदा देगा। आप सामने से फ़ोन करके अपना काम कर सकते हैं। अभी बुधादित्य योग बनने के कारण आपको अपने परिवार से फुल सपोर्ट मिल रहा है और आपकी वाणी में ओज है। काउंसलिंग, कंसल्टेशन, सिंगिंग, ओरेटिंग, ऐसे कई काम हैं जिनमें आपको फ़ायदा हो सकता है। आपके धन भी आ रहा है, पैसा आ रहा है, उसको थोड़ा सा संभाल के रखिए। माइंड बहुत कर्मठ है, कई दिनों से शनि के बैठने से बहुत ज़्यादा आप कड़क हो रहे हैं, न्यायप्रिय हो रहे हैं, दंडप्रिय हो रहे हैं, वो ठीक नहीं। बच्चों के साथ थोड़ा सा प्यार से पेश आइए और अपने साथ भी। विरोधियों का पूरा ध्यान रख रहा है मंगल, और साथ में ये भी देख रहा है कि बड़े हिसाब का लोन चाहिए कोई प्रॉपर्टी वगैरह बनाने के लिए, तो वो भी आपको मिल सकता है। प्रेम संबंधों की बात करूं तो राहु ने बैठकर खासा बिगाड़ा किया हुआ है और राहु के हट जाने के बाद ही आपके प्रेम संबंध ठीक होंगे। तब तक के लिए अगर मैं कहूं कि आप शिव जी की आराधना करें, राम राम लिख के चढ़ाएं हनुमान जी को, तब भी ठीक रहेगा। इसके साथ ही थोड़ा सा पानी ज़्यादा पिएं। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए लग्न में बैठा बुधादित्य योग काफ़ी दिनों से फ़ायदा तो दे रहा है। उच्च का बुध थोड़ी सी तबीयत भी नासाज करता है, लेकिन बिजनेस बढ़ा दिया है उसने सडनली और आप बहुत ज़्यादा बिजी हैं और पैसा भी आ रहा है आपको, पैसा पिछले दिनों से आ रहा है। लेकिन मुझे किसी ने सवाल किया था इंटरनेट पे कि पैसा गिर गिर के आ रहा है तो नौकरी के जो लोग हैं नौकरी पेशा में उनको कैसे गिर के आएगा कन्या राशि वालों को। देखिए कई बार क्या होता है, जो लोग अपनी कुंडली नहीं दिखाते और हम लोग prediction करते हैं, तो एक बात ध्यान में रखनी होती है कि पर्सनलाइज्ड कुंडली जो होती है वो देखना बहुत ज़रूरी होता है। ये एक वाइड एंड वेग एस्पेक्ट होता है जो सभी के लिए एक साथ तो कभी होता नहीं, लेकिन फिर भी बताया जाता है ताकि जो ओवरऑल इसका असर है वो आपको पूरी तरीके से मिल सके। तो समझिए फिफ्टी परसेंट भी इसका असर मिला तो बहुत हुआ। और साथ में शुक्र गुरु जो बैठा है कन्या राशि के लिए द्वितीय में, वो आपकी वाणी में ओज लाता है। दैत्याचार्य और देवाचार्य दोनों बैठ के आपको बातों में होशियार बनाते हैं, परिवार से सपोर्ट कराते हैं। आपके माइंड पे बैठा मंगल केतु थोड़ा सा आपको गुस्सेबाज भी बनाते हैं। मेरी आपसे प्रार्थना ये है कि मंगल के हटने का इंतज़ार कीजिए, तब तक बात कर करके किसी से बिगाड़िएगा नहीं, अपनी हेल्थ मत खराब कीजिएगा। अभी आपको अच्छे अवसर प्राप्त होंगे आज का दिन, तो अगर कोई अच्छा ऑफर होता है तो सामने से बढ़ के वो ऑफर एक्सेप्ट कर लीजिए। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लग्न में बैठा गुरु शुक्र आपको दैत्याचार्य देवाचार्य दोनों साथ में बैठने के कारण आपके जो पर्सनालिटी में एक अजीब सा निखार है। वैसे आप बहुत दिनों से गुरु से परेशान थे, लग्न में बैठा जो, अब वो ख़त्म होने को आया टाइम और ग्यारह october को गुरु बदल जाएंगे। मैंने वीडियो डाला हुआ है, आप लोग देखिए गुरु के बदलने पर क्या होगा। और बस तीन से चार दिन सात तारीख के बाद ग्यारह तारीख को गुरु बदल जाएगा, तो आप काफ़ी रिलैक्स हो जाएंगे, आपको परिवार से सपोर्ट मिलेगा, धन आएगा। अभी ये जो थोड़े दिन रह गए हैं इसमें शुक्र जब वक्री होंगे तो अपनी हेल्थ का ध्यान रखिएगा। और आपके तृतीय में बैठा शनि आपको काम के लिए तो उद्यत करता है, आपके काम हो रहे हैं, लेकिन काम होते भी हैं तो आधे अधूरे, जिसकी वजह से आप ज़्यादा खुश नहीं हैं। और चतुर्थ में बैठा मकर का मंगल और केतु जो आपके परिवार में कलह क्लेश करवाता है, उससे आपको काफ़ी परेशानी है। आपकी माता की तबीयत का भी ध्यान रखिए और उनसे सपोर्ट भी लीजिए। अगर इन दिनों उनको भी मंगल की वजह से ज़्यादा गुस्सा चढ़ रहा है तो थोड़ा सा झेल लीजिए। माएँ कभी भी बुरा नहीं चाहती बच्चों का। अभी आज के दिन जो वृषभ के चंद्रमा बने हुए हैं वो आपको काम से रिलेटेड अच्छा इफेक्ट तो देंगे, लेकिन साथ में ही जब काम होगा तो ऐसा कुछ होगा कि वो पैसा आएगा सारा और सारा का सारा पैसा आपका कहीं ना कहीं लग जाएगा। फिलहाल जो द्वादश में बने बुधादित्य योग जो हैं वो आपके विदेश रिलेटेड कामों को इजाफा देते हैं, प्रेम संबंधों को इजाफा देते हैं, उसको करने की कोशिश कीजिए, उसमें आपको फायदा होगा।
वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लिए मकर का मंगल आपको काफ़ी ज़ोर से काम करवाता है, गुप्त काम करवाता है। आपके जो स्वभाव में जो आई हुई है उसको थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए। अभी फ़िलहाल आज का दिन आपको परिवार से, विवाहित जीवन से फुल सपोर्ट मिलेगा और साथ ही साथ बुधादित्य योग जो आपका लाभ में बना उससे पैसे आ रहे हैं आपको। बड़े दिनों से आप पैसों का इंतज़ार कर रहे थे, अब आ तो रहे हैं, लेकिन ये बुध महाराज खसक जाएंगे जल्द ही छः सात तारीख को, तो अभी आप पैसे बटोर लीजिए और उसको यूज़ में लाइए। अभी फ़िलहाल राहु ने आपका भाग्य थोड़ा बहुत रोक के रखा हुआ है, तो मेरी प्रार्थना ये है कि आप हनुमान जी को राम राम लिख के चढ़ाएं। साथ ही साथ जो गुरु शुक्र आपके प्रेम संबंध ठीक कर देता है, तो इस पे गौर कीजिए कि शुक्र वक्री होने वाला है, तो शुक्र वक्री होगा तभी आपको अपने प्रेम संबंधों का ध्यान रखना पड़ेगा, अपने विवाहित जीवन के संबंधों का भी ध्यान रखना पड़ेगा। अगर कोई पार्टनर है बिजनेस का तो उसके साथ संबंधों का भी ध्यान रखना पड़ेगा। धनु राशि, धनु राशि के लिए लग्न में बैठा शनि आपको काफ़ी स्लो स्लो काम करवा रहा है। दस काम करते हो तो उसमें से दो ही बनते हैं, एक ही बनता है, और इस स्थिति को लेकर आप बेचैन हो, लेकिन ईश्वर की दया से आपको ऑफर्स काफ़ी आ रहे हैं, आप एक्सेप्ट करते जाइए, जो बने सो बने, और जो पैसे आ रहे हैं उनको भी बटोरते जाइए, क्योंकि पैसे तो चाहिए होते हैं इंसान को। और काम करिए, मेहनत करिए, आप मेहनत भी खूब कर रहे हैं और वो सभी को दिखता है। आपकी वाणी में जो कटुता है फट से बोल देते हैं आप, और वो मकर का मंगल बुलवाता है और दूसरे सामने वाले को बहुत तकलीफ हो जाती है, उससे परिवार में भी कलह हो सकता है और दूसरे लोगों को भी तकलीफ हो सकती है, तो ध्यान रखिए ऐसा ना हो। और ये चंद्रमा बने हुए हैं आपके षष्ठ में, जो आपको लोन्स वगैरह से रिलेटेड फ़ायदा दिला देते हैं, और राहु आपको रातों को भ्रमण करवाते हैं। फिलहाल अपनी रात की नींद लेना शुरू कीजिए ताकि आपकी हेल्थ अच्छी रहे। पैतृक संपत्ति से संबंधित विवाद आपके अभी इन दिनों छः सात तारीख से पहले सुलझा लीजिए। मकर राशि, मकर राशि के लिए आपके लग्न में बैठा मंगल आपके विपरीत स्वभाव का स्वामी, आप उससे ज़्यादा खुश नहीं और फिर भी आप पैसों के लिए और घरेलू झंझटों के लिए जद्दोजहद में लगे हैं और चिड़चिड़ हो रही है। आपको महामृत्युंजय जाप करनी चाहिए। आपको बुधादित्य योग बना भाग्य में, तो अपने काम के लिए जद्दोजहद जो जारी है उसके लिए आगे बढ़ना चाहिए। अभी बुध आएगा आपके दशम में और आपको काफ़ी फिर भी फ़ायदा दे जाएगा, काफ़ी आप रिलैक्स रहेंगे और गुरु बदल जाएंगे तो भी काफ़ी आपको चैन मिलेगा। जिस वजह से आपके काम रुके हुए थे वो काम आपके खुल जाएंगे।
और राहु के बैठने से जो विवाहित जीवन में आपने कटुता महसूस की है और जो आपस में झगड़ा वगैरह महसूस किया है वो अभी चलेगा थोड़े दिन। स्थिति से निकलने के लिए सूझबूझ को उपयोग में लाइए थोड़ा सा और शांत रहिए, स्पेस बना के रहिए, तो ये स्थितियां बेहतर होंगी। अगर कोई प्रेम संबंध है तो आज का दिन उत्तम है कांटेक्ट करने के लिए, अदरवाइज प्रेम संबंधों में भी थोड़ा सा अलगाव हुआ हुआ है। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी अभी स्वस्थ शनि लाभ में, जो आपको निरंतर लाभ देता है, और गुरु शुक्र छः सात तारीख तक वो भी आपको भाग्योदयकारी अवसर लाता है। अभी गुरु बदल जाएंगे तो आप काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे। मैं बताऊंगी आपको नेक्स्ट वीक कि गुरु बदलने से क्या क्या फ़ायदा होगा। और बुधादित्य योग जो आपके अष्टम में बना हुआ है वो आपको हेल्थ से रिलेटेड सारी परेशानियों से निजात दिलाता है। अब बुध खसक जाएंगे तो आपको काफ़ी रिलैक्सेशन भी मिलेगा हेल्थ से रिलेटेड, क्योंकि कई बार मैंने पहले भी कहा इसी saptahik राशि भविष्य में कि उच्च के ग्रह तबीयत खराब कर देते हैं। आपको ध्यान रखना अपनी तबीयत का, लेकिन आपको पार्टनरशिप से रिलेटेड फायदे होने जा रहे हैं। अपनी माता से कोई सलाह चाहिए तो आज लीजिए, वो आपको एकदम सही सलाह देंगी और घरेलू झंझटों से मुक्ति मिलेगी। आपको परिवार वाले सपोर्ट करेंगे। और विरोधियों से सावधान रहिएगा, जो बाहर के विरोधी हैं, क्योंकि वो षड्यंत्र रच सकते हैं। आपके फॉरेन से रिलेटेड काम बनते जा रहे हैं, अभी बना लीजिए जब तक मकर का मंगल है, बाद में दिक्कत होगी। मीन राशि, मीन राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी गुरु अब चेंज होने वाला है, आपकी स्थिति बेहतर होगी। जो आपके बिछड़े हुए लोग हैं शायद आपको मिल जाए, आपके काम में बढ़ोतरी होगी, लेकिन काम में पैसा लगेगा, खर्चा होगा। और मकर का मंगल आपको लाभ तो देगा, लेकिन ये लाभ से आपको अपना भाग्य सुधारने का काम करना चाहिए। परिवार के लिए अपना धन लाभ आपको होने जा रहा है, उसको संभाल के रखना चाहिए। साथ ही आपके परिवार में कई बार कह चुकी हूँ कि बच्चों का ध्यान रखिए, राहु आया हुआ है, आपके बच्चे गलत लाइन में ना चल जाए, उनको कोई व्यसन ना लग जाए, आप कुछ गलत ना सोचें, आपके डिसीजंस गलत ना हो जाएं, इसलिए ध्यान रखिए। अभी फ़िलहाल आपको पत्नी या पार्टनर से विवाहित जीवन में फुल सपोर्ट है और हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आपको इन दिनों, थोड़ा सा डायबिटीज़ से बचिए, शुगर कम खाइए आप। और इन दिनों आपके यात्रा के लिए आज का दिन उत्तम है, आप जा सकते हैं, आपका काम बन जाएगा। और आपको बच्चों से रिलेटेड कोई स्टेप उठाना है तो आज के दिन उठाइए, उनका कोई डिसीजन लेना है तो आज लीजिए, आपको उसका अच्छा फल मिलेगा। मैं Kaamini Khanna बता रही थी मेष से लेके मीन राशि तक का राशि भविष्य। फिर मिलूंगी saptahik राशि भविष्य लेकर अगली बार, तब तक के लिए आज्ञा दें, धन्यवाद, नमस्कार। ब्यूटी विद astrology का नारा है, पौधे लगाइए, व्यवसाय बढ़ाइए, अपनी कुंडली में स्थित बुध की स्थिति अच्छी कीजिए, हरित क्रांति लाइए, पॉल्यूशन घटाइए और साथ ही में राहु केतु शनि की शांति के लिए अपने बुजुर्गों की, सास ससुर माता पिता सभी की सेवा कीजिए, उससे अपने आप उनकी शांति हो जाएगी। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए YouTube slash beauty with astrology. Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए YouTube slash Kaamini Khanna music. धन्यवाद, नमस्कार, God bless you, take care and good bye.